समाज विशेष की बात नहीं है, ये एक कटु सत्य है कि जब जनसंख्या बढ़ेगी, संसाधन घटेंगे तो समस्याएं उत्पन्न होंगी। और इसलिए अब भारत सरकार के स्तर पे भी ये प्रयास चल रहा है, ये विचार आया है कि अब दो या तीन से ज़्यादा जिन दंपतियों के, जिन परिवारों में संतान होंगी, उन्हें किसी भी प्रकार से सरकारी सुविधाओं का लाभ नहीं मिले। इस प्रकार का कानून भी बहुत जल्दी आपको देश में देखने को मिलेगा।
ये राहुल जी और आदरणीय खड़गे साहब और कांग्रेस पार्टी और इंडिया गठबंधन ने इस लोकसभा चुनाव में एक बात कही थी कि मोदी जी 400 पार इसलिए चाहते हैं कि वो संविधान को खत्म करना चाहते हैं और लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं, आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं। आज माननीय राजस्थान के मंत्री जवाहर खर्रा जी के द्वारा इस बात की पुष्टि कर दी गई है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि मोदी जी केंद्र की सरकार या राज्य सरकार इस तरीके का कानून लाने जा रही है कि जिसके तीन या तीन से अधिक बच्चे होंगे उसको सारी की सारी सुविधाएं समाप्त कर दी जाएंगी। ये संविधान की मूल अवधारणा के विरुद्ध है। कोई कानून आया नहीं और वो मोदी जी केंद्र की सरकार इस तरीके का क्या कानून लाना चाहती है और राजस्थान के सरकार की क्या मंशा है इसके बारे में इस तरीके का अनर्गल बयानबाजी या बयान देना निंदनीय है, गलत है और ये इनकी आरएसएस और बीजेपी की सोच को प्रमाणित करता है कि ये संविधान को मानने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि हर व्यक्ति को, देश के प्रत्येक नागरिक को जो उसकी मूलभूत सुविधाएं हैं उसका हक प्राप्त करने का संविधान में बाबा साहब ने जो संविधान का निर्माण किया उसमें अधिकार है। उस अधिकार को वो कैसे समाप्त कर सकते हैं? यही तो हम कहना चाह रहे थे कि ये संविधान को नहीं मानते हैं, ये अपने आरएसएस के संविधान को मानते हैं और इसीलिए ये दिक्कत आई है कि इनको पूर्ण बहुमत नहीं मिला और जनता ने इनको नकार दिया। आने वाले समय में राजस्थान में पांच उपचुनाव हैं, इनको फिर नकारेंगे। अभी इंडिया गठबंधन ने जो तेरह उपचुनाव थे पूरे देश में, उसमें इनको नकारने का काम किया है। तो मैं समझता हूं कि इस तरीके की बयानबाजी करके और ये माहौल को पूरे देश में खराब करना चाहते हैं, अशांति फैलाना चाहते हैं, जिसका उनको कोई अधिकार नहीं है। संविधान को कोई भी समाप्त नहीं कर सकता, संविधान को कोई परिवर्तित नहीं कर सकता, मैं दावे के साथ कहता हूं। इसलिए ये जो मंत्री जी का बयान है वो बहुत ही निंदनीय है, हम सब लोग इनकी निंदा करते हैं।